नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक वीडियो में, जहां पे हम बात करने वाले हैं how to gain weight with medicine. और यहां पर दो मेडिसिन की बात हो रहा है, डेक्सोना और practin. Practin और डेक्सोना बहुत ही कॉमन मेडिसिन, और लोग इस दो मेडिसिन को ना बहुत मतलब, गलत इस्तेमाल करते हैं, इसलिए वीडियो है। वीडियो थोड़ा ऐसा लगेगा ज्ञान बांट रहे हैं, मगर फिर भी थोड़ा पेशेंस लेके सुन लेना, काम आएगा। practin और डेक्सोना को हाल ही में बहुत से लोग जो जिम जाते हैं वहाँ पे भी ये कहलावत है, अब practin डेक्सोना ले लो, जो स्किनी पीपल है, जो बहुत ही दुबला है, वो खुद को पंप करने के लिए practin डेक्सोना को प्रेफर करते हैं कि वज़न गेन हो जाता है और सिंपली आपको दिखने लायक, अ, वज़न बढ़ेगा आप में, पाँच छः किलो दस किलो तक भी वजन बढ़-, वज़न बढ़ जाते हैं। तो practin और डेक्सोना क्या मेडिसिन है, इससे सचमुच वज़न बढ़ता है या नहीं? आंसर मैं दूंगा बिल्कुल बढ़ता है। वो अच्छी चीज़ है या फिर गलत चीज़ है, इसके बारे में यहाँ पर डिटेल चर्चा करेंगे। देखो, practin और डेक्सोना दोनों ही एंटी हिस्टामिन टाइप का मेडिसिन है। पर्टिकुलरली पहले बात करते हैं practin के बारे में। practin जिस ग्रुप का मेडिसिन है उसको बोलते हैं एंटी हिस्टामिन। एंटी हिस्टामिन मतलब बॉडी में जो सेल्स होते हैं, मास्ट सेल कहा जाता है। मास्ट सेल हिस्टामिन बोल के केमिकल फैक्टर तैयार करता है। वो मास्ट सेल के अंदर ऐसे छोटे-छोटे पैकेट की तरह होता है, उसको वेसिकल बोलते हैं। वेसिकल के अंदर ये हिस्टामिन होता है। तो जब भी वो पैकेट जाके सेल मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज होता है, वो हिस्टामिन बाहर आ जाता है। तो मतलब बाहर मतलब जहां पे भी एलर्जी होता है ना हमें, वो हिस्टामिन के कारण होता है बॉडी में। तो जहाँ पे ऐसे ज़्यादा हिस्टामिन आ जाता है वहाँ पर एलर्जी हो जाता है, वहाँ पर रैश हो जाता है। एलर्जी मतलब रैश होना, ठीक है, और वहाँ पे खुजली होने लगते हैं, लाल कलर का रैश निकल आता है। ये एलर्जेटिक सिम्टम है। वो स्किन पे हो सकता है किसी भी जगह पर, शरीर के अंदर की जगह पे भी हो सकता है। वहाँ पे ज-, अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होता है तो वो सूजन हो जाता है अंदर, ठीक है। ये सारे प्रॉब्लम्स आता है। और ये प्रॉब्लम तब आता है जब बॉडी के इम्यून सिस्टम जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा ही कुछ होशियारी दिखा के काम करता है, जिसको हम हाइपर एक्टिव इम्यून सिस्टम बोलते हैं। अब देखो यहाँ पर ये एलर्जी तो हो गया। एलर्जी जब हिस्टामिन आता है तो ये हिस्टामिन को, हिस्टामिन का जो इंपैक्ट है, जो कि रैश तैयार करना, खुजली जैसा सिम्टम, इसको कम करने के लिए एंटी हिस्टामिन ड्रग आता है। एंटी हिस्टामिन टाइप का ड्रग है ये practin. अब practin कब प्रेस्क्राइब किया जाता है? जब किसी को ऐसे एलर्जी हो, रैश हो गया है, खुजली हो रहा है, या फिर कुछ कुछ टाइम हेडेक में भी practin प्रेस्क्राइब किया जाता है। practin के साइड इफेक्ट में आता है भूख बढ़ जाना। हर एक लोगों में नहीं मगर बहुत सारे लोगों में practin लेने से एक साइड इफेक्ट आता है। बेसिकली ये तो एंटी हिस्टामिन ड्रग है, मगर लोग खुजली नहीं हो रहा है, एलर्जी नहीं है, फिर भी practin लेते हैं। क्यों? क्योंकि उसके साइड इफेक्ट होगा और साइड इफेक्ट में भूख ज़्यादा लगेगा, भूख ज़्यादा लगेगा तो ज़्यादा खाएंगे तो weight gain होगा। तो ये फंडा है practin. अब बात करते हैं डेक्सोना की। देखो डेक्सोना जो है वो डेक्सामेथासोन बोल के एक मेडिसिन केमिकल कंपाउंड होता है उसमें, और ये जो केमिकल कंपाउंड होता है ये भी तकरीबन ये एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्लास की ड्रग है। ड्रग की अलग-अलग क्लास होता है, तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो ड्रग होता है ना, जो स्टेरॉइड, एकदम पाती लैंग्वेज में बोले तो स्टेरॉइड, स्टेरॉइड ड्रग है। अब लोग बोलते हैं ना स्टेरॉइड मत लो, स्टेरॉइड लेने से बर्बाद हो जाओगे, ऐसे ऐसे ऐसे। बिल्कुल सच बोलते हैं, क्योंकि स्टेरॉइड के सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो है स्टेरॉइड की साइड इफेक्ट। स्टेरॉइड, ये, ये जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड, आप पूछोगे फिर, फिर ड्रग क्यों मार्केट में है, तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड बहुत महत्वपूर्ण एक ड्रग है, लाइफ सेविंग ड्रग है। क्योंकि क्या होता है ना, जब मैंने बोला कि आपको अगर ऐसे, अ, एलर्जी जो इंटरनल प्रॉब्लम होगा वो क्या होगा, एलर्जी होने पर सांस फूलने लगता है, क्योंकि ये जो ट्रैक्ट होता है जहां से हम सांस लेते हैं, वो ट्रैक्ट का जो डायमीटर है ये छोटा होने लगता है, क्योंकि वो सूजन हो जाता है, अंदर का जो दीवार है वो सूजन हो जाएगा, तो जो टोटल एरिया होता है एयर पास करने की वो जगह कम हो जाता है, तो लोग गैस्पिंग करने लगते हैं, ठीक है। इसके लिए तब भी के तब स्टेरॉइड इंजेक्शन देना पड़ता है ताकि वो कंडीशन ठीक हो जाए, अदरवाइज तीन चार मिनट के अंदर पेशेंट की जान जा सकता है। इसलिए ये ड्रग बहुत इंपॉर्टेंट है कॉर्टिकोस्टेरॉइड, ठीक है। तो डेक्सोना एक ऐसे कॉर्टिकोस्टेरॉइड है। अब लोग पूछोगे कि डेक्सोना तो बहुत महत्वपूर्ण ड्रग है, बिल्कुल है, मगर ये जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड और किसी भी प्रकार का ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड अगर कोई लेता है तो उसका साइड इफेक्ट आएगा। तो जनरली कॉर्टिकोस्टेरॉइड प्रिस्क्राइब किया जाता है ऐसे ही कोई एनाफाइलैक्टिक शॉक, इसको हम बोलते हैं एनाफाइलैक्टिक शॉक, वहां पे दिया जाता है। ये दिया जाता है कुछ कुछ बीमारी जैसे कि अर्थराइटिस हो गया, अर्थराइटिस में ये दिया जाता है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे बीमारी में ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। मगर बात ये होता है कि कभी अगर, आ, ये इसका साइड इफेक्ट आएगा, ज़्यादा मात्रा में आप लोगे तो साइड इफेक्ट में क्या आएगा, weight gain. Weight gain होना एक साइड इफेक्ट है, ठीक है। तो डेक्सोना से weight gain होता है तो एक साइड इफेक्ट के तौर पे गेन होता है। तो ऐसे ही प्रैक्टिन के साइड इफेक्ट में भूख ज्यादा लगता है, डेक्सोना के साइड इफेक्ट में weight gain होता है। तो अभी ये दोनों मेडिसिन को एक साथ कंबाइन करके दिया जाता है कि जो बहुत स्किनी है उसको भूख भी ज्यादा लगे और weight gain भी ज्यादा हो, ठीक ठाक जब खाना मिले तो weight gain हो जाए। तो इसके कारण ये मेडिसिन एक साथ दिया जाता है। आप पूछोगे कि कौन देते हैं, प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, बिल्कुल प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, डॉक्टर ही प्रिस्क्राइब करते हैं और जेन्युइनली प्रिस्क्राइब करते हैं। कब? कुछ कुछ बीमारी जहां पे पेशेंट की वेट, बॉडी वेट जो है, वजन है, घटता रहता है, घटता रहता है, जैसे कि एच आई वी एड्स, जैसे कि कैंसर, बहुत सारे कैंसर में बॉडी के वजन इतना कम हो जाता है कि बंदा चल फिर नहीं पाता, एच आई वी एड्स में होता है। तब जाके मैंडेटरी होता है कि ये मेडिसिन दिया जाए ताकि लोगों की भूख बने रहे और बॉडी की वेट बने रहे, क्योंकि बॉडी के नेचुरल वेट अगर नहीं बन पाए तो बहुत सारे दिक्कतें आ जाएंगी। तब जाके ये प्रैक्टिन और डेक्सोना का कॉम्बिनेशन थेरेपी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं।
मगर अब जिम में बोला जाता है कि डेक्सोना ले लो, practin ले लो, यहाँ से weight gain हो जाएगा। अनकंट्रोलेबली आज के यंगस्टर्स ये ले रहे हैं। ये बहुत ही गलत चीज़ है, क्योंकि आप स्टेरॉयड ले रहे हो, कॉर्टिकोस्टेरॉयड ले रहे हो without prescription, without anything, India में मिल जाता है भैया, तो आप ले लेते हो, उसके बाद आपको क्या होगा, इतना साइड इफेक्ट आएगा ना आप सोच भी नहीं सकते। मूड स्विंग होगा, आपके बिहेवियरल इतना चेंजेस होंगे आपको पता नहीं चलेगा, आपके साथ जो लोग रह रहे हैं उनको पता चलेगा, ठीक है। और एक बात होता है, खून सवार रहेगा दिमाग पर हर वक्त। उसके साथ और एक प्रॉब्लम आता है यहाँ पर, जो कि, आ, मतलब ये जो ड्रग है इसका विड्रॉयल, मतलब अगर कोई चाहते हैं, कोई रियलाइज़ कर लिया कि भाई वेट तो गेन हो गया, अभी मैं इसको बंद कर दूंगा, अब बंद नहीं कर पाओगे क्योंकि आपका एक विड्रॉल सिम्टम आ जाएगा, आप डिपेंडेंट हो जाओगे इस ड्रग पे। जब भी ड्रग को बंद कर दोगे बॉडी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आने लगेंगे, डिप्रेशन में चले जाओगे, एंजाइटी होने लगेगा। तो इसके कारण पर्टिकुलरली ना ड्रग जो स्टेरॉयड है उससे बाहर आना भी मुश्किल होता है, इसलिए स्टेरॉयड को अवॉइड किया जाता है, इसलिए स्टेरॉयड इतना बदनाम है। हालांकि इतना लाइफ सेविंग ड्रग होने के कारण भी इतना बदनाम है, ठीक है। तो ये बात होता है डेक्सोना और practin, मगर फिर भी ये दोनों मेडिसिन से weight gain होता है, मेडिकली प्रूवन है, और वो इसीलिए H I V AIDS cancer patients को दिया जाता है। मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन कभी नहीं रहेगा कि आप मेडिसिन लेके weight gain करो, नेचुरली weight gain कर सकते हो, मैंने खुद किया, अब नेचुरली weight gain करो। अगर भूख कम आता है, भूख बढ़ाने के लिए आप कोई कुछ सिरप्स वगैरह आता है, जैसे कि साइफन सिरप हो गया, ऐसा कुछ आप ले सकते हो जिससे कि वेट मतलब भूख ज़्यादा आएगा तो आप खाना खाओगे। अच्छा फैट जो कि बादाम से आता है, अच्छा प्रोटीन जो कि अंडे से आता है, जो कि चिकन से आएगा, जो कि पनीर से आएगा, लेंटिल जो दाल है उससे आएगा, सोया चंक से आएगा, उससे आप खाने के बाद weight gain करो। स्वादिष्ट खाना खा के weight gain करो, अच्छा रहेगा। ना तो पाउडर लेना है, ना तो ऐसा मेडिसिन लेना है, ठीक है। तो ये बात हो गया practin और डेक्सोना इन weight gain इसके बारे में। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.